स्वागत है आपका R&R Pathshala में। मैं आज फिर से लाया हूं आपके लिए संस्कृत के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन। जो मित्र नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे मेरे आगामी जितने भी videos हैं वो आपको डायरेक्ट मिलते रहेंगे। अगर आप tgt, pgt, ctet, net आदि की तैयारी कर रहे हैं तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगा। चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। आज का पहला प्रश्न है, भामिनी विलास। भामिनी विलास में कितने विलास हैं? विलास का अर्थात अंक है, तो ये है चार, और इनके नाम भी हैं अन्योक्ति विलास, श्रृंगार विलास, करुण विलास और शांत विलास। इस प्रकार भामिनी विलास में चार अंक कह सकते हैं हम, जिनको विलास कहा गया है। अगला प्रश्न देखेंगे, तिलक मंजरी के रचनाकार कौन है? तिलक मंजरी के रचनाकार हैं धनपाल। धनपाल जो है वो तिलक मंजरी के रचनाकार हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, अपापति ही कौन कहे जाते हैं, जाने जाते हैं? अपापति ही, अपामपति ही कौन जाने जाते हैं? तो ये है वरुण, अर्थात जल के स्वामी कौन माने जाते हैं? तो ये है वरुण। पैपलाद संहिता, पैपलाद संहिता किससे संबंधित है? तो ये है अथर्ववेद से, अथर्ववेद से संबंधित है पैपलाद संहिता। अगला प्रश्न देखिए, सांख्य मत के अनुसार, सांख्य मत के अनुसार अनुमान के प्रकार हैं। अनुमान के कितने प्रकार हैं? तो यह है तीन। सांख्य मत में अनुमान तीन प्रकार के कहे गए। अगला प्रश्न देखिए, अद्वैत वेदांत का मत है। अद्वैत वेदांत का मत क्या है? तो यह है विवर्तवाद, विवर्तवाद। अगला प्रश्न देखेंगे, पंचगंगम समास विधायक सूत्र बताइए। पंचगंगम में समास विधायक सूत्र कौन सा है? तो यह नदीभिश्च, नदीभिश्च सूत्र से पंचगंगम होता है, जिसमें अव्ययीभाव समास होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, ध्वनि नियम में प्रधान है। ध्वनि नियम में सबसे प्रधान कौन सा है? ग्रीम नियम। ग्रीम नियम जो है सबसे प्रधान है। अगला प्रश्न देखेंगे, मदन महोत्सव मिलता है। मदन महोत्सव किसमें मिलता है? तो ये मिलता है रत्नावली में। रत्नावली है, हर्ष की रचना है रत्नावली, जिसमें मदन महोत्सव मिलता है हमें। अगला प्रश्न देखेंगे, विश्वनाथ ने काव्य लक्षण का खंडन किया है। विश्वनाथ ने काव्य लक्षण का खंडन किया है तो किसके किया है? मम्मट के। मम्मट के काव्य लक्षण का विश्वनाथ ने खंडन किया अपने साहित्य दर्पण में। मम्मट ने काव्य प्रकाश में अपना काव्य लक्षण दिया था, जिसमें साहित्य दर्पण में विश्वनाथ ने आकर उस काव्य के लक्षण का जो है खंडन कर दिया। अगला प्रश्न देखेंगे, वाग वैदग्ध्य प्रधानेपि रस एवात्र जीवितम, ये कहाँ मिलता है? वाग वैदग्ध्य प्रधानेपि रस एवात्र जीवितम, तो ये मिलता है अग्नि पुराण में, अग्नि पुराण। अगला प्रश्न देखेंगे, निरुक्तानुसार मुख्य देवता है। निरुक्त के अनुसार मुख्य तीन देवता कहे गए हैं, तीन प्रकार के देवता कहे गए हैं।
अगला प्रश्न देखेंगे, लक्षणात्मक ब्राह्मण ग्रंथ हैं। लक्षणात्मक ब्राह्मण ग्रंथ कितने हैं? तो ये है दस। लक्षणात्मक ब्राह्मण ग्रंथ दस हैं। वेद के पैर कहे गए हैं। वेद के पैर कौन, क्या कहे गए हैं? छंद। छंद है पादौ तु वेदस्य, ये कहा गया है। तो छंद जो है वेद के पैर कहेंगे। व्यान वायु है, व्यान वायु जो है वो कहाँ रहती है? संपूर्ण शरीर में। व्यान वायु संपूर्ण शरीर में रहती है। डिम रूपक में अंक होते हैं। डिम रूपक में चार अंक होते हैं। रूपक दस प्रकार के बताए गए हैं, उनमें से डिम भी है तो जिसमें चार अंक कहे गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, आवाहनम देवाना वहनंच हविषाम, यह किसका कर्म है? तो ये अग्नि कर्म है। आवाहनम देवानाम वहनंच हविषाम, ये अग्निकर्म कहा गया है। संख्या से स्वरों का अंकन किया गया है, स्वरों का अंकन किया गया है तो यह है सामवेद में, सामवेद में किया गया है। अगला प्रश्न देखेंगे, स्वाध्यायान प्रमदः, स्वाध्यायान मा प्रमदः, ये कहाँ मिलता है? स्वाध्याय में प्रमाद नहीं करना चाहिए, कहाँ कहा गया है? ये तैत्तिरीयोपनिषद में कहा गया है। अगला प्रश्न है कि मंत्र ब्राह्मण का मिश्रण है, मंत्र ब्राह्मण का मिश्रण है तो यह कृष्ण यजुर्वेद में, कृष्ण यजुर्वेद में। मंत्र ब्राह्मण योर वेद कृष्ण यजुर्वेद, ऐसा कहा गया है। तो मंत्र ब्राह्मण का जो मिश्रण है वो कृष्ण यजुर्वेद में है। अगला प्रश्न देखिए, सत्कार्यवाद में उत्पत्ति से पूर्व होता है, सत्कार्यवाद में उत्पत्ति से पूर्व होता है अव्यक्त रूप में सत। सत्कार्यवाद उत्पत्ति से पूर्व जो है कार्य क्या होता है? अव्यक्त रूप में होता है, लेकिन सत होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, गगनारविंदम सुरभि, यहाँ कौन सा हेत्वाभास है? गगनारविंदम सुरभि में आश्रय सिद्ध। गगनारविंदम सुरभि में कौन सा हेत्वाभास है? आश्रय सिद्ध। अंतर्धौ ये ना दर्शन मिच्छति सूत्र से विभक्ति होती है। अंतर्धौ ये ना दर्शन मिच्छति तो यहाँ षष्ठी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न देखिए, अज्ञात हृदयेष्वेवं वैरी भवति सौहृदम वाक्य है। अज्ञात हृदयेष्वेवं वैरी भवति सुहृदम, तो ये कालिदास ने कहा है। अज्ञात हृदयेष्वेवं वैरी भवति सुहृदम किसका वाक्य है? कालिदास का। मदेन भांति कलभः प्रतापेन महीयति, मदेन भांति कलभः प्रतापेन महीयति, ये कौन सा अलंकार है यहाँ पे? तो ये दीपक अलंकार है यहाँ, दीपे, दीपक अलंकार। मद से कलब शोभित होता है और प्रताप से महीपति। जब इस तरह की बात कही जाती है तो वहां दीपक अलंकार होता है। तो आज के लिए इतना ही मित्रों।